हेलो और वेलकम टो रुकसास किचिन आज हम बनाएंगे हैदरवादी नहारी नहारी यहां का हैदरवाद का पसंदीदा नाशता है और इसको हम रोटी, कुल्चा या नान के साथ खाते है यह बहुत ही टेस्टी होता है और बनाना भी बिल्कुल आसान है चलिए देखते हैं इसका प्रोसीजर इसके लिए मैंने यहां पर लिया है चार भुनेवे पाए और अधा किलो मुंडिय सरी का गोश जबान के साथ इसको हम अच्छे से धोलिंगे फिर इसको एक कुकर में दाल दिंगे फिर इसमें दालिंगे नमक हम स्वादनुसार यानि यह दख्रिवन देटी स्पून के बराबन नमक है फिर इसमें दालिंगे हम एक टेबल स्पून अधरक और लेसन का पेस्ट पाय में यहां पर कुकर में बना रही हूँ, आप चाहे तो किसी बरतन या पान में भी गला सकते हैं, इसको ठोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन कुकर में थोड़ा सा यह जल्दी कल जाता है, फिर इसमें दालेंगे हम एक लिटर पानी और इसको पकने के लिए चुले पर र जालेंगे कि अच्छछे गलए यह नहीं तो इसनल से हाथ से तोड़के देख लिएंगे, तो यह जैसे तूट रह तो अच्छे से गल गए है, अब हम इसकी बगार की तैयारी करते हैं आ जाओ के पर किना पतली मिला झाल खृब कर तो इसनल से भैक्षिज उनल Protection कि आपके मिलेंगे तो ये खसके जड़, साबित धन्या है और तेज पत्ता, गुलाब पंग, पत्तर के पूल और कई मसाले रहते हैं और ये special नारी मसाला पकेट है पोटली के मसाले में से हम हर चीज, हैनी हर मसाला थोड़ा थोड़ा लीएगे और इसको एक बरतन में और ये पानी दालीगे और इसको चुल्ले पर हम पकने के लिए रख दींगे जैसे ही पानी खॉलने लगे हम ग्यास के फ्लेम को लो करेंगे और तक्रीबन 7-8 मिलिट तक पकाने के बाद ग्यास को बंद कर दीगे तो अब हम बगार की तैयारी शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम एक पैन को गरम करेंगे फिर इसमें दालेंगे 4 टेबल स्पून तेल फिर इसमें दालेंगे हम एक डली मीडियम साइस की बारिक कटीवी प्यास उसके बाद इसमें हम दालेंगे 4-5 हरेमिट जिसको मैंने बीच में से कट कर लिया है यानि इसको बीच में से मैंने चीर लिया था फिर इसमें दालेंगे हम 15-20 करीब दा प्यास को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिएंगे और जब यह golden brown हो जाए तब हम इसमें एक टीजपून अदरक और लेसन का पेस्ट दालेंगे फिर इसमें दालेंगे हम एक चौदाई टीजपून हल्दी पॉडर ग्यास की फ्लेम को हमें लो रखना है यहां पर फिर इसमें दालेंगे एक टीजपून भरकर लालमिश पॉडर आप मिर्ची अपनी टेस्ट के हिसाब से कम या जादा कर सकते हैं फिर इसमें दालेंगे हम पुदीने के पते दो टेबल स्पून और कोतमिर यहरा धनिया दो टेबल स्पून अब इन सारे चीज़ों को हम अच् इसमें दाल देंगे फिर इसमें हम तकरीबन आदा लिटर पानी दालेंगे और जो हमने पोडली मसाला पका के रख लिया था उसका सिर्फ हमें इसमें पानी दालना है तो इससे इसकी खुचब अच्छे से इसमें छुट जाएगी नहरी को हम थिक करने के लिए थोड़ा सा आटा आट करेंगे तो यहां पर मैंने एक टेबल स्पून जवार काटा लिया है अगर आपके पास जवारी काटा नहीं है तो आप गहो काटा भी दाल सकते है इसमें थोड़ा थोड़ा पानी आट करते हैं मैं इसको थिक पेस्ट में बना लिए जब आटा अच्छे से थिक फ्लेम को लो करेंगे और 10 मिनिट तक इसको ठकन लगा कर पका लिए तो 10 मिनिट हो चुके है तेल भी उपर सर्फेस पे आ गया है अब हम ग्यास के फ्लेम को बंद कर लिए तो नहरी तयार हो किया है अब हम इसको एक सर्विंग डिशिवे बॉल में निकाल लेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बल आइकोन दबाएए ताकि हमारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे थैंक्स फॉर वाचिंग रुखसास किचन